Hi everyone, welcome to my YouTube channel Shudhgyan. So आज हम इस वीडियो में हिमाचल प्रदेश के फेमस पर्सनैलिटीज़ के बारे में डिस्कस करेंगे। So let's start with the first personality that that is the Shri Bhagmal Sautha ji. Shri Bhagmal Sautha ji का जन्म जो है वो ट्वेंटी थर्ड सितंबर 1899 को हुआ था। तेईस सितंबर उन्नीस सौ अठारह सौ निन्यानवे को जो है वो बीपीओ धार डिस्ट्रिक्ट शिमला में जो है वो इनका जन्म हुआ था। इन्होंने जो है वो एज ए ट्रेनिंग ली थी सिविल इंजीनियर की बड़ौदा में, trained as a civil engineer at Baroda, और वहीं पर जो है वो उन्होंने इंडियन नेशनल कांग्रेस को उन्नीस सौ बाईस में जो है वो बड़ौदा सेशन में ज्वाइन करा था। He joined Indian National Congress in 1922 in its Baroda session. He was the founder member of Himalayan Riyasati Praja Mandal. इनका जो मोस्ट टॉक्ड स्ट्रगल मूवमेंट था वो था धामी का, ठीक है। And he play role in organising the Shri Dhami Prem Pracharni Sabha. उन्होंने इसमें जो है बहुत बड़ा रोल प्ले करा था। लेटर ऑन जो है वो इसका नाम धामी रियासत प्रजा मंडल रख दिया गया था। तो ये जो बेसिकली क्या था, ये डिमांड कर रहे थे कि जो बेगार प्रथा है उसको ख़त्म किया जाए और जो लैंड रिवेन्यू है जो है उसको भी कम किया जाए, ठीक है। तो वहाँ के जो धामी के जो राजा थे दलीप सिंह जी, उन्होंने इस चीज़ को रिजेक्ट कर दिया कि नहीं ख़त्म होगी, बेगार प्रथा भी नहीं ख़त्म होगी और जो लैंड रिवेन्यू के ऊपर लैंड रिवेन्यू है वो भी जो है वो कम नहीं होगा। तो इसलिए इन्होंने एक सत्याग्रह बोल सकते हैं धामी जो है वो इसको स्टार्ट करा था। तो ये सात मेंबर थे, इन्होंने धामी की ओर जो है वो ये आंदोलन शुरू कर दिया। तो एक जगह थी गणाहट्टी, वहाँ पर इसको जो है वो पंद्रह सौ लोगों ने और ज्वाइन कर लिया था। तो गणाहट्टी जो जगह थी वहाँ पर जो है वो फिर फायरिंग स्टार्ट हो गई थी, जिसको हम क्या बोलते हैं धामी फायरिंग ट्रेजिडी। और वहीं पर जो है वो he was the first to be arrested near Ganahatti, वहाँ पर जो है वो इनको अरेस्ट कर लिया गया था just before before Dhami firing tragedy in nineteen thirty nine. The next is the Bakshi Pratap Singh. तो बख्शी प्रताप सिंह का जन्म जो है वो 20 अक्टूबर 1912 को जो है वो विलेज चढ़ियार तहसील पालमपुर डिस्ट्रिक्ट कांगड़ा में हुआ था, ठीक है। विलेज चढ़ियार तहसील पालमपुर डिस्ट्रिक्ट कांगड़ा में। And on first September 1942 he joined Azad Hind Fauj. एक सितंबर 1942 को जो है वो उन्होंने आज़ाद हिंद फौज को ज्वाइन कर लिया गया था। And he was awarded Tamgha-e Shatrunash, that is the very important, ठीक है। किसको तगमाए शत्रुनाश मिला था? बख्शी प्रताप सिंह जी को। The next personality is गौरा देवी। गौरा देवी जो है वो इनका जन्म अठारह सौ पचानवे में रावलपिंडी पाकिस्तान में हुआ था। लेटर ऑन इनकी शादी जो है वो शिमला में हुई थी, तो ये जो है वो शिमला के रेजिडेंट बन गए थे। And she did commendable work on Swaraj movement, ठीक है, अपना अधिकार आंदोलन जो वो चलाया गया था उसमें जो है वो उन्होंने बहुत अच्छा काम किया था। She burnt her own clothes first during the movement launched for burning foreign cloth. जैसे ही जो आंदोलन शुरू हुआ था कि जो विदेशी वस्तुएं हैं उनका उपयोग हम नहीं करेंगे, ठीक है, तो इन्होंने सबसे पहले जो है वो अपने कपड़े जो हैं वो जला दिए थे। In eighteen in nineteen eighty four she was awarded with Jamuna Lal Bajaj award. उन्नीस सौ चौरासी में उन्हें जो है वो जमुना लाल बजाज अवार्ड जो है वो दिया गया था for community service. The next personality is the Bhai Hirdaram. तो भाई हिरदाराम इनका जन्म जो है वो 28 नवंबर 1885 को मंडी में हुआ था और आठवीं तक की एजुकेशन लेने के बाद जो है वो इन्होंने स्वर्णकार का कार्य जो है वो आरंभ कर दिया था। और इसके इस इंटरेस्ट को देखकर इनके जो फादर इनके जो फादर थे वो न्यूज़पेपर और बुक्स वगैरह जो है वो मंगवाते रहते थे। सो उन्नीस सौ तेरह में जब 1913 में जब सैन फ्रांसिस्को में जो है वो गदर पार्टी की स्थापना हुई, ठीक है, गदर पार्टी की स्थापना 1913 में सैन फ्रांसिस्को में हुई थी और इन्होंने जो है वो गदर पार्टी की स्थापना जो है वो मंडी में करी थी, ठीक है, मंडी में जो है वो इन्होंने गदर पार्टी की स्थापना करी थी। एंड uh, इसके बाद इन्हें जो है वो बॉम्ब बनाने की ट्रेनिंग जो है वो लेने के लिए राम बिहारी बोस के पास जो वो भेज दिया गया था और वहाँ पे इनको जो है वो अरेस्ट कर लिया गया था और इनको जो है वो आजीवन कारावास की सज़ा हुई थी और उन्नीस सौ उनतीस में जो है वो इनकी सज़ा पूरी हुई थी। उसके बाद 1965 में जो है वो इनकी डेथ हो गई थी। So and he was famous at Bhai Ji. The next personality is the Baba Kanshiram. Baba Kanshiram को जो है वो पहाड़ी गांधी के नाम से भी जाना जाता है और इनसे जो है वो हमेशा एग्ज़ाम में एक क्वेश्चन तो डेफिनेटली जो है वो पूछा ही जाता है। इनका जन्म जो है वो 11 जुलाई अठारह सौ बासी को देहरा गोपीपुर जो कि डिस्ट्रिक्ट कांगड़ा में प्रेजेंट है वहाँ पे हुआ था। इनके बर्थ प्लेस को लेकर भी जो है वो क्वेश्चन आता है, तो कहाँ पे इनका बर्थ हुआ था? देहरा गोपीपुर में जो है वो इनका बर्थ हुआ था। सात साल की एज में जो है वो इनकी मैरिज हो गई थी सरस्वती देवी से, जो कि पाँच साल की थी, ठीक है। At the age of seven इनकी मैरिज हो गई थी। जल्दी ही जो है वो इनके दोनों ही पेरेंट्स की डेथ हो गई थी। At the age of thirteen इनके दोनों पेरेंट्स की, जब ये तेरह साल के थे तब इनके दोनों ही पेरेंट्स की जो है वो डेथ हो गई थी। उसके बाद जो है वो ये काम के लिए जो है वो लाहौर चले गए थे।
काम के लिए जो है वो ये लाहौर चले गए थे और वहाँ पर जो है वो ये बहुत सारे एक्टिविस्ट से मिले थे, जैसे कि लाला लाजपत राय और हरदयाल जी, सरदार अजीत सिंह जी, वहाँ पर जो ये उनसे मिले थे और ये उनसे जो है वो ये बहुत ज़्यादा इम्प्रेस हुए थे। और इनकी ज़िंदगी में टर्निंग पॉइंट तब आया था जब उन्नीस सौ उन्नीस में जो है वो जब 1919 में जो है वो अमृतसर जलियांवाला बाग वाला जो आ, हुआ था, वहाँ उस टाइम जो है वो ये अमृतसर में ही प्रेजेंट थे। एंड उस इंसिडेंट के बाद जो है वो ये डिस्ट्रिक्ट कांगड़ा जो है वो वापस से आ गए थे और इन्होंने जो है वो महात्मा गांधी के जो मैसेजेस थे उनको स्प्रेड करना शुरू कर दिया थ्रू his poet, उन अपनी कविता और गानों के थ्रू। और ये पहाड़ी लैंग्वेज में ही जो है वो अपनी कविताएँ और गाने जो हैं वो लिखते थे। इसकी वजह से इनको जो है वो बहुत बार अरेस्ट भी किया गया। इनको फर्स्ट टाइम जो अरेस्ट किया गया था इन नाइनटीन उन्नीस सौ बीस, उन्नीस सौ उन्नीस में जलियांवाला बाग होने के बाद जो है वो इन्हें 1920 में जो है वो इन्हें अरेस्ट कर लिया गया था और दो साल के लिए जो है वो ये धर्मशाला की जेल में जो है वो रहे थे अलोंग विद लाला लाजपत राय। और 11 नवंबर 1922 को जो है वो इन्हें फिर से अरेस्ट कर लिया गया था। एंड क्यों अरेस्ट कर लिया गया था? क्योंकि ये जो है वही पहाड़ी कविताएँ और गाने जो हैं वो ब्रिटिश गवर्नमेंट के अगेंस्ट जो है वो लिखते रहते थे और उनको जो है वो गाते रहते थे। And he was arrested eleven times, ग्यारह बार उनको जो है वो अरेस्ट किया गया था और नौ साल वो जो है वो जेल में रहे थे, ठीक है। और जेल में भी जो है वो ये ब्रिटिश के खिलाफ जो है वो कविताएँ वगैरह जो है वो लिखते रहते थे। And in 1931 when Sardar Bhagat Singh, Rajguru and Sukhdev were hanged, जब 1931 में uh, सरदार भगत सिंह, राजगुरु और सुखदेव जी को फांसी की सज़ा हुई थी, फांसी हुई थी, तब इन्होंने एक प्रतिज्ञा ली थी कि वो जो है वो जब तक इंडिया जब आज़ाद नहीं हो जाता तब तक जो है वो ये काले कपड़े ही पहनेंगे। एंड इनको जो है वो सरोजनी नायडू ने जो है वो बुलबुले पहाड़ का टाइटल जो है वो दिया था। Who gave Baba Kanshi Ram title of Bulbule Pahad, तो सरोजनी नायडू ने जो है वो इनको ये टाइटल दिया था। The next personality is the Padam Dev. Padam Dev का जन्म जो है वो हुआ था आपका छब्बीस छब्बीस जनवरी को 1901 को जो है वो इनका जन्म हुआ था और रोहडू, तहसील रोहडू एंड डिस्ट्रिक्ट शिमला में जो कि प्रेजेंट है वहाँ पर इनका जो है वो जन्म हुआ था। And he participate in the non cooperation movement.
Non cooperation movement जो कि 1920 में आया था and also participate in the civil disobedience movement in 1930। ठीक है, सविनय अवज्ञा आंदोलन 1930 में, उसमें भी इन्होंने पार्टिसिपेट किया था। एंड नॉन कॉरपोरेशन मूवमेंट, अ, 1920 में, उसमें भी इन्होंने जो है वो, अ, पार्टिसिपेट किया था। इन्होंने जो है वो, अ, रीत प्रथा, बेगार प्रथा और untouchability and specially discrimination against Kolis, इसके खिलाफ जो है वो इन्होंने आंदोलन शुरू किया था। बेगार प्रथा क्या थी? सबसे पहले तो रीत, रीत प्रथा क्या थी? रीत थी कि ये एक काइंड की मैरिज थी विदाउट, अ, रिचुअल्स, जैसे कि मतलब खरीदते थे एक किस्म से कि, अ, सिर्फ जो है वो कॉन्ट्रैक्ट होता था, पैसे देते थे कि आपकी बेटी हमारी, इतने पैसे ले लो ये करके, तो उस चीज़ के खिलाफ इन्होंने आंदोलन शुरू किया था। और बेगार प्रथा क्या थी कि, अ, फोर्स, ज़बरदस्ती जो है वो किसी, अ, किसी से काम करवाना, फोर्स लेबर, और वो थी बेगार प्रथा। एंड अनटचेबिलिटी, इनके खिलाफ जो है वो इन्होंने आंदोलन शुरू किया था। He was elected to Himachal Pradesh Vidhan Sabha in 1952 on Congress Party ticket and came first Home Minister of the state. The next personality is the Nicholas roerich. तो इनका जो जन्म है वो हुआ था रशिया में एंड लेकिन ये बहुत टाइम तक जो है वो इंडिया में रहे थे। और रॉरिक आर्ट गैलरी जो है वो कहाँ पर है? नग्गर कुल्लू में। काफ़ी टाइम बहुत सारे एग्जाम्स में ये क्वेश्चन जो है वो देखने को मिल जाता है कि रॉरिक आर्ट गैलरी जो है वो कहाँ पे प्रेजेंट है, तो that is in the Naggar at Kullu. और ये इनकी कुछ फेमस, अ, पेंटिंग्स हैं जैसे Krishna spring in Kullu, visitor, uh, from over the seas, तो ये सारी जो है वो उनकी, अ, पेंटिंग्स हैं। The next personality is the Sardar Sobha Singh. Sardar, uh, Sobha Singh art gallery जो है वो अंद्रेटा में प्रेजेंट है नियर पालमपुर। और काफ़ी टाइम एग्जाम में ये क्वेश्चन देखने को मिल जाता है कि शोभा सिंह आर्ट गैलरी जो है वो कहाँ पर प्रेजेंट है, तो that is present in the Andretta. और 1950 में जो है वो ये एस्टेब्लिश हुई थी एंड, uh, 38 इयर्स तक जो है वो ये अंद्रेटा में रहे थे। इन्होंने जो है वो बहुत सारी पेंटिंग्स, अ, की थी, लेकिन इनका मेन फोकस जो था वो थे सिख गुरु, उनकी लाइफ और उनके काम के ऊपर। He also worked on love legends of Punjab including Heer Ranjha, Sassi Punnu, Shirin Farhad, Mirza Sahib, Sohni Mahiwal, इन सभी की पेंटिंग्स जो है वो भी ये बनाते थे। Is most popular painting is Her Grace the Gaddan. ये इनकी जो है वो मोस्ट पॉपुलर पेंटिंग थी Her Grace the Gaddan. And he was honoured with the Padmashri award जो है वो इनको मिला था। एंड ए डॉक्यूमेंट्री फिल्म इनके ऊपर बनी है painter of people based on his life. क्या नाम है उस फिल्म का? डॉक्यूमेंट्री फिल्म बनी है that is the painter of people. Shobha Singh के ऊपर जो है वो ये फिल्म बनी हुई थी। और ये है इनकी कुछ पेंटिंग्स जो हैं वो मेनली जो है वो ये जो गुरु थे उनके ऊपर पेंटिंग्स बनाते थे और जो लव लेजेंड थे पंजाब के और जो गद्दन जो इनकी फेमस पेंटिंग थी वो। पूछा जाता है कि who the next personality is the major Somnath Sharma. इनका जन्म जो है वो 31 जनवरी 1923 को जो है वो डिस्ट्रिक्ट कांगड़ा में हुआ था एंड उनकी जो अर्ली एजुकेशन है वो शेरवुड कॉलेज नैनीताल से एंड लेटर जो इनकी स्टडी थी वो Prince of Wales Royal Indian Military College Dehradun से हुई थी, जिसको अभी राष्ट्रीय इंडियन मिलिट्री कॉलेज बोलते हैं। उसके बाद इन्होंने इंडियन मिलिट्री एकेडमी को जो है वो ज्वाइन कर दिया गया था। जब कश्मीर में जो वो पाकिस्तानियों का पाकिस्तानियों ने जो है वो कश्मीर पे अटैक करा था और वहाँ पर जो है वो उनके साथ लड़ते लड़ते जो है वो ये वीर गति को प्राप्त हुए थे। और इनका जो आखिरी रेडियो संदेश था वो ये था कि मैं एक इंच पीछे नहीं हटूंगा और तब तक लड़ता रहूँगा जब तक कि मेरे पास आखिरी जवान और आखिरी गोली है। तो ये था इनका लास्ट जो है था रेडियो संदेश था। इनकी बॉडी जो है वो तीन दिन के बाद जो है वो रिकवर करी गई थी और इनकी बॉडी जो है वो इतनी बुरी हालत में थी कि उसको रिकॉग्नाइज़ करना जो है वो काफ़ी मुश्किल हो रहा था। तो इनकी बॉडी को जो है वो आइडेंटिफाई किया गया था। इनकी जो पिस्टल थी उसके ऊपर जो लेदर लगा हुआ था उससे एंड जो इनकी जेब थी वहाँ पर जो है वो कुछ पेज जो है वो भगवत गीता के निकले थे, उससे इनकी बॉडी को जो है वो रिकॉग्नाइज करा गया था। लेटर ऑन जो है इनको he was awarded with the Paramvir Chakra, the first recipient of the Paramvir Chakra. ये जो थे वो फर्स्ट रेसिपिएंट थे परमवीर चक्र के। The next personality is the Kulbhushan Upmanyu. तो कुलभूषण उपमन्यु जो थे वो क्या थे, एक चिपको मूवमेंट जो है वो स्टार्ट हुआ था। चिपको आंदोलन जो है वो कब स्टार्ट हुआ था, 1973 में जो है वो ये शुरू हुआ था उत्तराखंड में। और ये किस चीज़ के लिए था, ये था फॉरेस्ट की कंजर्वेशन के लिए, ठीक है, फॉरेस्ट कंजर्वेशन के लिए जो है वो ये स्टार्ट हुआ था। और इसको जो है वो सुंदरलाल बहुगुणा ने जो है वो स्टार्ट करा था। लेकिन ये जो लेकिन ये जो चिपको मूवमेंट था इसको जो है वो हिमाचल प्रदेश के चंबा डिस्ट्रिक्ट में जो है वो इसको कुलभूषण उपमन्यु ने जो है वो इसको सक्सीड किया था, ठीक है। तो ये भी जो है वो चिपको मूवमेंट के साथ जो है वो रिलेटेड हैं। The next is the Kinkri Devi. Kinkri Devi का जन्म जो है वो 1925 में जो है वो हुआ था और ये जो है वो सिरमौर डिस्ट्रिक्ट की रहने वाली हैं। एक एग्ज़ाम में ये क्वेश्चन पूछा गया था कि kinkri Devi कौन से डिस्ट्रिक्ट से बिलोंग करती हैं, तो ये सिरमौर डिस्ट्रिक्ट से बिलोंग करती हैं। And when she was just 22, ये जो है वो विधवा हो गई थी when she was just 22 and she host the limelight when she took up cudgels against mindless mining in the area. इनका जो एरिया वहाँ सिरमौर में जो है वो माइनिंग का जो है वो बहुत ज़्यादा हो रही थी, तो उसके खिलाफ इन्होंने जो है वो पिटीशन फाइल करी थी। And she stayed in Shimla for 19 days. 19 दिन तक के लिए जो है वो सिर्फ पिटीशन फाइल करने के लिए जो है वो 19 दिन शिमला में रही थी ये, और इन्होंने जो ये केस जीत लिया था। And Ministry of Human Resource Development felicitate her with the award Jhansi की रानी लक्ष्मीबाई स्त्री शक्ति पुरस्कार, ये जो है वो इन्हें मिला था 1999 में, झांसी की रानी लक्ष्मीबाई स्त्री शक्ति पुरस्कार। The next is the the great Khali. Great Khali का जो ओरिजिनल नाम है वो है दिलीप सिंह राणा, और इनका जन्म जो है वो 27 अगस्त 1972 को जो है वो सिरमौर डिस्ट्रिक्ट में हुआ था। And he worked as a labourer in tiny Himachal village. Dilip Singh now fight for World Wrestling Entertainment in USA under the ring name Great Khali. इनकी जो हाइट है वो है सेवन फीट थ्री इंचज़ और 420 पाउंड जो है वो इनका वेट है। And Great Khali is the one of the tallest wrestler in the popular W W E circuit. The next personality is the captain Vikram Batra. Captain Vikram Batra का जन्म जो है वो 9 सितंबर 1972 को जो हुआ था and died in 7 July 1999 at the age of just 24। तो captain Vikram बत्रा की जो अर्लियर स्टडी है वो डीएवी स्कूल में हुई थी। उसके बाद जो है वो ये सेंट्रल स्कूल पालमपुर में इनकी स्टडी हुई थी। लेटर ऑन बीएससी के लिए जो है वो ये डीएवी चंडीगढ़ में जो है वो चले गए थे और डीएवी चंडीगढ़ में पढ़ते पढ़ते जो है वो इन्हें वेस्ट एनसीसी कैडेट से जो है वो सम्मानित किया गया था। उसके बाद इन्होंने जो है वो गणतंत्र परेड में भी भाग लिया था और वहीं पर इन्होंने डिसाइड कर लिया था कि इनको जो है वो मिलिट्री में जाना है और उन्होंने सीडीएस की तैयारी शुरू करी थी और वहाँ से ये जो है वो सिलेक्ट हो गए थे। और उन्नीस सौ छियानवे में जो है वो इन्होंने भारतीय सैन्य अकेडमी देहरादून में जो है उन्होंने ट्रेनिंग ली और सो फर्स्ट जून 1999 को जो है वो उनकी टुकड़ी को कारगिल युद्ध में भेजा गया और श्रीनगर लेह मार्ग के ठीक ऊपर जो चोटी है फाइव वन फोर ज़ीरो उसको जीतने के बाद इन्होंने रेडियो पर जो है वो एक संदेश जारी किया था, ये दिल मांगे मोर। और इनका जो कोड था वो था शेर शाह, शेर शाह। और इसी कोड के नाम पर जो है वो उन्हें कारगिल का शेर नाम से जो है वो नवाजा गया था।
कारगिल का शेर जो है वो इन्हें कहा जाता था। और उसके बाद इन्हें जो है वो एक और चोटी फोर एट सेवन फाइव उसको कब्जा लेने के लिए जो है वो इनकी आ, इनको जो है वो भेजा गया था, इनकी जो बटालियन थी। उसके बाद एक और चोटी फोर एट सेवन फाइव को कब्जे में लेने के लिए जो है वो इन्होंने अभियान शुरू किया था। वहाँ पर जो है वो ये बुरी तरह से घायल हो गए थे और अंत में जो है वो वीरगति को प्राप्त हो गए। और 15 अगस्त 1999 को जो है इन्हें जो है वो परमवीर चक्र से जो है वो नवाजा गया था। The next personality is the rifleman Sanjay Kumar. तो rifleman Sanjay Kumar जो है वो डिस्ट्रिक्ट बिलासपुर में इनका जन्म हुआ था हिमाचल प्रदेश में, एंड इन्हें भी जो है परमवीर चक्र से जो है वो नवाजा गया था। So that's all for today and I hope आपको वीडियो अच्छी लगी हो। वीडियो को लाइक शेयर एंड कमेंट ज़रूर करें एंड चैनल को सब्सक्राइब करें। Thanks for watching.